Hello friends, welcome to wifi concept. आप सभी का wifi concept में स्वागत है। तो आज हम लोग biology का क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि biology का एक चैप्टर मैंने पहले अपलोड किया था, पाचन तंत्र, ठीक है। मानव शरीर का पाचन तंत्र चैप्टर जो है उसको हम लोग कॉपी नोट्स अपलोड किया था, ठीक है। उस चैप्टर को जैसे मैंने अपलोड किया तो बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था कि सर आप लोग, आप जो है नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड कीजिए, आप अगला चैप्टर भी बताइए। तो इसलिए आज हम लोग जो है biology का एकदम इंपॉर्टेंट क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि आपका कंप्लीट biology कराया जाएगा, ठीक है। यह आपका introduction क्लास है और इसमें हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि biology पढ़ना कैसे है, क्योंकि अक्सर बच्चे यही गलती कर देते हैं कि डायरेक्ट पढ़ने लग जाते हैं, लेकिन उसको ये पता नहीं होता है कि कोई भी सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं तो उसको पढ़ना कैसे है, उसको किस स्ट्रेटेजी में पढ़ेंगे, उसको किस वे में पढ़ना है, इन चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तभी आप लोग जो है मतलब कि अगर कोई भी सब्जेक्ट है उसको आप लोग एक स्ट्रेटेजी बना लेते हैं, उसको एक वे में पढ़ते हैं, तो क्या होता है आपको समझने में आसानी होती है। तो वही चीज़ को सबसे पहले जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इस चीज़ का ही डिस्कशन आज हम लोग introduction पार्ट में करेंगे कि biology पढ़ना कैसे है, उसका क्या स्ट्रेटेजी है, उसको किस वे में पढ़ेंगे। क्योंकि अगर देखिए आप लोग कहीं भी जा रहे हैं, ठीक है, अगर एक निश्चित रास्ता पता है कि उस बिंदु तक पहुंचना है हम लोग को और इस बिंदु को पहुंचने के लिए किस रास्ता का उपयोग करना है, तो आप लोग सीधे आसानी से पहुंच जाएंगे उस बिंदु तक। लेकिन आप लोग को अगर रास्ता पता नहीं है तो आप लोग भटकेंगे, कभी इस रास्ते से जाएंगे, कभी उस रास्ते से जाएंगे, तो इसलिए आप लोग को जो है वहाँ पर पहुँचने में थोड़ी दिक्कतें आ सकती है। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आप लोग अगर एक वे में पढ़ेंगे तो कोई भी चीज़ को पढ़ने में आसानी होगी और समझने में भी आसानी होगी, ठीक है, और इसको आसानी से आप लोग याद भी रख पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं introduction पार्ट को, ठीक है। आपका मैं बता दूं कि यह जो है biology, आप लोग को पता ही होगा biology बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है SciENcE का, क्योंकि यहाँ कोई भी एग्जाम हो किसी तरह का भी आप लोग को biology का क्वेश्चन देखने को मिलते ही होंगे, ठीक है। तो हम लोग चैप्टर बाय चैप्टर करेंगे और कैसे करेंगे ये चीज़ हम लोग यहाँ पर आगे देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले biology को पढ़ेंगे हम लोग कैसे, तो biology को हम लोग पांच भागों में डिवाइड करके पढ़ेंगे, ठीक है। Part one, part two, part three, part four, part five, ठीक है। सबसे पहले पार्ट वन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो पार्ट वन में biology के परिभाषा और परिचय को देखेंगे, उसके बाद वर्गीकरण को देखेंगे biology का, और फिर प्रमुख शाखाएं यानी कि biology के बहुत सारे शाखाएं हैं, ब्रांचेज हैं, उनको देखेंगे। तो यहाँ पर पार्ट वन इस तरह से हम लोग कंप्लीट करेंगे। फिर आएंगे पार्ट टू में, तो पार्ट टू में हम लोग क्या पढ़ेंगे, पार्ट टू में हम लोग पढ़ेंगे जंतु विज्ञान, जूलॉजी, यानी कि जूलॉजी को हम लोग पार्ट टू में पढ़ेंगे। और जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान में क्या क्या चीज़ें पढ़ना है वे सारे भी हम लोग अभी डिस्कशन करेंगे आगे, और किस वे में पढ़ना है। तो पार्ट टू में हम लोग फिर पढ़ेंगे जंतु विज्ञान। पार्ट थ्री में हम लोग इसी प्रकार क्या पढ़ेंगे, आपका पादप विज्ञान, यानी कि पादप पेड़ पौधे से संबंधित विज्ञान जो है उसको हम लोग पादप विज्ञान के अंतर्गत पढ़ेंगे। फिर हम लोग पार्ट फोर आएंगे, पार्ट फोर में हम लोग पढ़ेंगे पोषण, न्यूट्रिशन जो है, पोषण यानी कि किस प्रकार से विटामिन जैसे हो गया या फिर हो गया वसा हो गया, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग जो है पोषण के अंतर्गत पढ़ेंगे। किस प्रकार से शरीर के अंदर पोषण प्राप्त होता है, पोषण के थ्रू जो है किस प्रकार से विटामिन प्राप्त होता है, प्रोटीन प्राप्त होता है, ये सारे हम लोग जो है पोषण के अंतर्गत पढ़ेंगे। अब आते हैं पार्ट पाँच। अब पार्ट पाँच जो है इसमें हम लोग अन्य दिए हुए हैं, अदर, यानी कि जो भी एक्स्ट्रा जो है biology का वो हम लोग सारे जो है पार्ट पाँच के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पार्ट वन में तो हम लोग तीन चीज़ पढ़ेंगे। अब पार्ट टू में आता है जंतु विज्ञान। तो जंतु विज्ञान में हम लोग क्या क्या चीज़ पढ़ेंगे और किस वे में पढ़ेंगे, इस चीज़ को आप समझिए। देखिए मैं यहाँ पर जैसे जैसे बता रहा हूँ आप लोग को नोटबुक में ऐसे ही सेम टू सेम उतारना है, क्योंकि आगे आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग को पता चल जाएगा कि किस वे में आप लोग पढ़ रहे हैं और कहाँ तक आप पहुँचे हैं, ठीक है। और अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, आगे क्या पढ़ना है, इस चीज़ को आपको आसानी से पता चल जाएगा। तो इसलिए जो है आप लोग नोटबुक में अच्छे से नोट कीजिएगा। देखिए अब हम लोग जंतु विज्ञान की बात करते हैं, यानी कि जूलॉजी। तो जूलॉजी में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तो जूलॉजी में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे कोशिका चैप्टर, यानी कि सेल। सेल जो कि जीवन की मूलभूत कार्यात्मक इकाई है, इसलिए सेल को पढ़ना यानी कि कोशिका चैप्टर को पढ़ना जीव विज्ञान में बहुत जरूरी है। सबसे पहले हम लोग कोशिका चैप्टर को पढ़ेंगे तभी हम लोग आसानी से आगे जो चैप्टर पढ़ेंगे उसको समझ पाएंगे, ठीक है। इसलिए सबसे पहले हम लोग कोशिका चैप्टर को पढ़ेंगे। अब नेक्स्ट हम लोग इसके बाद ऊतक, जो कि कोशिका से ही मिलकर के ऊतक बनते हैं, ठीक है, बहुत सारे कोशिका मिलकर के ही ऊतक बनते हैं। तो दूसरा हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे ऊतक चैप्टर, यानी कि टिश्यू, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग आ जाते हैं मानव शरीर के अंग तंत्र, और यह जो है जीव विज्ञान में सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मानव शरीर के अंग तंत्र, इसमें हम लोग आठ प्रकार के अंग तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, जो कि यहाँ पर देखेंगे कौन से हुए आठ अंग तंत्र है। आप लोग को इसी तरह नोटबुक में नोट करते जाना है, ठीक है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे ज्ञानेंद्रिय यानी कि सेंस ऑर्गन। सेंस ऑर्गन का मतलब क्या हो गया, आंख हो गया, कान हो गया, नाक हो गया, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे सेंस ऑर्गन के अंतर्गत। अब देखिए हम लोग मानव शरीर के अंग तंत्र की बात करते हैं, इसमें हम लोग कौन कौन से अंग तंत्र को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे पाचन तंत्र यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है डाइजेस्टिव सिस्टम, और अक्सर क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं एग्जाम में, ठीक है। फिर हम लोग पढ़ेंगे रक्त परिसंचरण तंत्र, यानी कि रक्त का शरीर में किस प्रकार से सर्कुलेशन हो रहा है, उन चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, रक्त के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लोग हो गया रक्त परिसंचरण तंत्र, यह है दूसरा तंत्र। तीसरा हम लोग पढ़ेंगे श्वसन तंत्र, श्वसन तंत्र यानी कि रिस्पायरेटरी सिस्टम, ठीक है। इसमें हम लोग देखेंगे किस प्रकार से सांस हम लोग ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, इसमें किन किन अंगों का उपयोग हो रहा है, ये सब चीज़ें हम लोग देखेंगे श्वसन तंत्र के अंतर्गत। फिर हम लोग पढ़ेंगे उत्सर्जन तंत्र यानी कि एक्सक्रेशन सिस्टम। ये चार तंत्र हो गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चारों तंत्र। फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे कंकाल तंत्र, स्केलेटन सिस्टम। फिर हम लोग पढ़ेंगे तंत्रिका तंत्र, फिर पढ़ेंगे अंतःस्रावी तंत्र यानी कि इंडोक्राइन सिस्टम, और अंतिम है आपका जनन तंत्र। तो ये आठ तंत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो मानव शरीर के अंग तंत्र के अंतर्गत ये आठ तंत्र को हम लोग पढ़ेंगे, आप लोग अच्छे से इसको नोट कीजिए, ठीक है।
तो जंतु विज्ञान यहीं पर खत्म होता है। जंतु विज्ञान में हम लोग को क्या क्या पढ़ना है ये चीज़ हम लोग यहाँ पर देख चुके हैं। अब आएंगे हम लोग पादप विज्ञान के अंतर्गत, ठीक है। देखिए पादप विज्ञान को भी हम लोग डायग्रामेटिकली समझेंगे कि पादप विज्ञान में कैसे पढ़ना है, किस तरह से पढ़ेंगे, ये चीज़ हम लोग एक डायग्राम के थ्रू समझेंगे। और यहाँ पर मैं डायग्राम पहले ही बना चुका हूँ, ठीक है। तो पादप विज्ञान को दो भाग में पढ़ेंगे। पहला भाग है आपका अपुष्पीय पौधे और दूसरा भाग हो जाता है पुष्पीय पौधे। अपुष्पीय पौधे का मतलब वे हो गया वे पौधे जिसमें पुष्प नहीं है, फ्लावर नहीं है, ठीक है। और पुष्पीय पौधे वे पड़े वे होते हैं जिसमें पुष्प हैं। तो अपुष्पीय और पुष्पीय पौधे में हम लोग डिवाइड कर दिए पादप विज्ञान को। अब बात करते हैं पुष्पीय पौधे में हम लोग क्या क्या चीज़ को पढ़ेंगे। तो पुष्पीय पौधे में थैलोफाइट, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट। तो टेरिडोफाइटा यानी कि थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इन तीनों को हम लोग पढ़ेंगे पुष्प अपुष्पीय पौधे के अंतर्गत। अब थैलोफाइटा में आता है आपका कवक, शैवाल, ठीक है, और जीवाणु, इन तीनों को पढ़ेंगे जो कि आता है थैलोफाइटा के अंतर्गत, ठीक है। तो यहाँ पर आपका अपुष्पीय पौधे के अंदर इन चीज़ों को पढ़ेंगे। फिर आते हैं पुष्पीय पौधे, तो इसमें हम लोग दो भाग में पढ़ेंगे। एक नग्न बीजी पौधे होते हैं, एक होते हैं आवृत बीजी पौधे। और आवृत बीजी पौधे के अंतर्गत आते हैं एक बीजपत्री पौधे और द्विबीजपत्री पौधे। तो इस तरह से बॉटनी जो है यानी कि पादप विज्ञान को डायग्रामेटिकली हम लोग यहाँ पर समझ चुके हैं कि किस तरह से पढ़ना है, आप लोग को भी इसी तरह से नोट करना है, ठीक है। देखिए पादप विज्ञान में और भी कुछ पढ़ना है, तो क्या पढ़ना है, तो यहाँ पर पढ़ना है आपको एक चैप्टर पादपों में प्रकाश संश्लेषण। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है पादपों में प्रकाश संश्लेषण, यानी कि पादप में प्रकाश संश्लेषण कैसे होता है, कहाँ से जल प्राप्त करता है, कहाँ से, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे प्राप्त होता है, कैसे सूर्य की रोशनी प्राप्त, ये सारे आज हम लोग जो है सारे जो है पादप विज्ञान के अंतर्गत पढ़ेंगे। पादप विज्ञान में पादपों में प्रकाश जो है संश्लेषण चैप्टर के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पादप विज्ञान में क्या क्या पढ़ना है हम लोग समझ चुके हैं। अब पोषण चैप्टर में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तो पोषण चैप्टर में आता है प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण और विटामिन। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे पोषण के अंतर्गत, ठीक है। इसी के साथ साथ मानव रोग यानी कि ह्यूमन डिसीजेज को हम लोग भी इसके बाद नेक्स्ट में नेक्स्ट जो चैप्टर होगा उसमें कवर करेंगे, ठीक है। मानव रोग जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि किसके कारण फैलता है, बैक्टीरिया के कारण, वायरस के कारण कौन कौन से रोग होता है, ठीक है, जीवाणु के कारण, फिर प्रोटोजोआ के कारण, फंगी के कारण कौन कौन से रोग फैलता है, इन सब चीज़ों को हम लोग मानव रोग के अंतर्गत देखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग एक वे में यहाँ पर देख चुके हैं कि कैसे क्या स्ट्रेटेजी है biology को पढ़ने का, किस वे में पढ़ना है, यहाँ पर हम लोग कंप्लीट देख चुके हैं। और इस तरह से हम लोग जो है टॉपिक बाय टॉपिक जो है biology को वीडियो जो है आपका अपलोड होता जाएगा, आप लोग को देखने को मिलेगा। और इस तरह से जो है आपका कंप्लीट वीडियो अपलोड कर दी जाएगी, कंप्लीट biology कवर करा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को अगर इस चैप्टर को पढ़ने का जो मैं बताऊंगा, पढ़ने का तरीका आप लोग को अच्छा लगा हो, या फिर जो मैं introduction बताया, जो स्ट्रेटेजी या फिर जो वे बता रहा हूँ पढ़ाने का, वो आप लोग को अच्छा लग रहा हो, तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को आप लोग शेयर कीजिए इस वीडियो को, क्योंकि आप लोग जब शेयर करेंगे तभी यहाँ पर जो है ज़्यादा बच्चे इस वीडियो का लाभ उठा पाएंगे, ठीक है। तो thanks for watching this video. Like और शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। और साथ ही साथ आप लोग को अगर पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप लोग जो है फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप में हमारे जुड़ जाइएगा, आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, ठीक है। आप लोग जो है और जितने भी स्टूडेंट अभी देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आप लोग जुड़े रहिएगा तभी जो है biology का कंप्लीट कोर्स कवर कर पाएंगे। और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जैसे ही biology का वीडियो अपलोड की जाएगी आप लोग को आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। तो thanks for watching this video, continue आप लोग बने रहिएगा हमारे चैनल में।